cake बनाना उतना ही आसान है जितना कि खाना और बहुत आराम से बन जाता है। मैं एक homebaker हूँ और मैंने घर से ही केक सीखा है, कहीं मैं सीखने नहीं गई हूँ। और बस एक परफेक्ट मेज़रमेंट होना बहुत ज़रूरी है, बैटर कैसा होना चाहिए, ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं और इसके बाद तो इजी है, बन जाता है। और स्पॉन्ज बनाने के लिए ओवन की भी ज़रूरत नहीं होती है, गैस पे भी बहुत अच्छा केक बेक होता है। पहले जब मेरे पास ओटीजी नहीं था तो मैं गैस पे ही बेक करती थी और इसका मैंने बैटर पहले ही बना लिया था, इसलिए मैं चॉकलेट के बैटर का बताती हूँ। सेम मेज़रमेंट होता है और मैंने चॉकलेट का दो कप प्रीमिक्स लिया है, दो से थोड़ा सा भी ज़्यादा ले सकते हो आप। और ग्राम में देखेंगे तो लमसम ये हमारा जो दो कप प्रीमिक्स होगा वो 180 ग्राम या 200 ग्राम के समथिंग होगा। और इसमें एक गिलास से थोड़ा सा कम पानी डाल सकते हैं और थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना होता है। बहुत एक साथ ऐड करोगे तो लम्स बन जाएँगे क्योंकि हमें लम्स फ्री बैटर चाहिए होता है। और दो टेबल स्पून ऑयल डालिएगा। और ये मैं टीन पे जो डाल रही हूँ ना तो इसमें मैंने पहले ऑयल लगा रखा था नीचे और कुछ भी ऐड नहीं किया, कोई बटर पेपर कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। हल्का हल्का आप तेल से ग्रीस कर लीजिए और बस इज़िली आप इसको 180 डिग्री सेल्सियस में मैंने इसमें बेक किया है ओटीजी में और फ़ैन मोड रखा था और मैंने पहले 10 मिनट प्री हीट कर लिया था, इसके बाद ही इसको रखा था। 10 मिनट बहुत हो जाएगा, 5 मिनट इनफ है गर्मियों में। और जब मैंने इसको निकाला ना और वही 20-25 मिनट के बाद तो देखिए टूथपिक से पहले इंटर करके देख लेना है। अगर टूथपिक में ज़रा सा भी चिपक करके आ रहा है तो ये समझ लीजिए कि स्पॉन्ज सही से बेक नहीं हुआ है। और टूथपिक मेरी देखी ना एकदम नीट एंड क्लीन आई थी, इसलिए अच्छे से स्पॉन्ज बेक हुआ है। और मैंने दो एक साथ स्पॉन्ज बेक किए थे, एक चॉकलेट का और एक वनीला का। और इसमें मैंने pineapple क्रश भी ऐड किया था, वनीला क्या है मैंने pineapple फ्लेवर का बनाया था। और देखिए लेयरिंग कितनी अच्छी हो रही है और कितना परफेक्ट बेक हुआ है ये। यही सेम टेक्निक ही अपनानी है और बहुत इजी है। और गैस पे तो और अच्छा बेक होता है। और, और मेरा जब ये केक मैंने इसकी प्रॉपर लेयरिंग कर ली और ये लेयरिंग अगर आपसे नाइफ से नहीं होती है तो धागे से भी बहुत अच्छी लेयरिंग होती है। हल्का हल्का कट लगाइए आप और धागे से बहुत अच्छा लेयर होता है, उसको मैं किसी दिन बताऊँगी। और मैंने इसमें बोर्ड पे पहले थोड़ी सी क्रीम ऐड की ताकि मेरा जो इस स्पॉन्ज है वो चिपक जाएगा और इधर उधर खिसकेगा नहीं, नहीं तो फिर जब खिसकता है तो सही से डिज़ाइन नहीं बनती। और हाँ, पानी से ना इसको सोक करना बहुत ज़रूरी है, थोड़ा थोड़ा पानी स्पॉन्ज में ऐड करना बहुत ज़रूरी है, तभी वो ऐसा सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक बनेगा कि जैसे ही मुंह में डाला ना बाइट एकदम घुल जाती है। और बहुत ज़्यादा क्रीम नहीं ऐड करनी है, थोड़ी सी ही लगानी है, जितना आपका स्पॉन्ज है उससे थोड़ा सा कम आ, क्रीम लगेगा। और मैंने इसमें क्रश डाल दिया है। आज मैंने pineapple चंक्स नहीं डाले हैं और क्योंकि कस्टमर ने बहुत इमरजेंसी में एक ऑर्डर किया था और मेरे पास pineapple चंक्स नहीं थे इसलिए मैं मंगा भी नहीं पाई, इसलिए मैंने pineapple क्रस्ट से ही काम चला लिया, नहीं तो मैं pineapple चंक्स ज़रूर ऐड करती हूँ। और देखा ना मैंने थोड़ी थोड़ी सी क्रीम ऐड की है, बहुत ज़्यादा क्रीम ऐड नहीं की है, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रीम भी केक में अच्छी नहीं लगती है। और ब्रेड जो स्पॉन्ज होता है वो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। और इसमें भी मैंने थोड़ा सा pineapple क्रस्ट ऐड कर दिया। ऐसा ही करके आप इसकी तीन लेयर करोगे। हर केक पे तीन लेयर ही होती है नॉर्मल। और अगर आपको ज़्यादा हाइटेड बनाना है, ज़्यादा वेट का करना है तो इसी के ऊपर आप और दो लेयर कर लोगे तो वन के का केक बन जाएगा। और ये एकदम परफेक्ट 500 ग्राम का ही केक निकलेगा, बस थोड़ा सा ही ज़्यादा होगा। अगर आप सेम टेक्निक चॉकलेट केक पे अपनाते हो तो चॉकलेट वाला केक वही सात सौ, साढ़े सात सौ ग्राम के आसपास निकलेगा, क्योंकि चॉकलेट है हैवी और भारी होती है। अगर जब जब आप लेयरिंग में चॉकलेट ऐड करते हो तो उसका वेट अपने आप ही बढ़ जाता है तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। चॉकलेट केक का वेट जाता ही जाता है। और क्रीम में मैंने थोड़ा सा येलो कलर मिक्स किया था क्योंकि ये खाने के लिए ही केक बन रहा है। आ, किसी ने मुझे खाने के लिए ही ऑर्डर किया था उनको प्रॉपर डिज़ाइन वगैरह कुछ नहीं चाहिए था तो इसलिए मैंने सिंपल सा ही बनाया है। और pineapple बना रही थी तो मैंने इसमें येलो कलर भी कर लिया क्योंकि समर में थोड़ा सा येलो कलर ज़्यादा अच्छा लगता है। और मैंने चारों तरफ़ इसमें नाइफ से ही ऐड किया है। आप कर सकते हो तो पाइपिंग बैग में नोज़ल लगा करके भी भर सकते हो और इसके बाद आप उसका आइसिंग कर सकते हो केक का, लेकिन मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मुझे बहुत हैबिट है, इसलिए मैंने डायरेक्ट नाइफ से है ऐड कर दी और देखो यहाँ से स्पॉन्ज मेरा दिख रहा था तो मैंने थोड़ी सी और क्रीम ऐड की क्योंकि आ, कोई भी केक हो अगर बिल्कुल परफेक्ट फिनिश हुई होती है ना तो केक बहुत अच्छा लगता है और अगर फिनिश नहीं हुई होती है तो केक देखने में उतना अच्छा नहीं लगता है कैसी भी डिज़ाइन बनाओ। और फिनिश के साथ तो सिंपल केक भी बहुत अच्छा लगता है। और मैंने स्क्रैपर से साइड में थोड़ा सा आ, ये लाइनिंग वाला डिज़ाइन कर दिया और टॉप पे भी मैं नाइफ से ही करूँगी। और देखो एजेस बहुत शार्प और क्लीन होने चाहिए केक की। मेरा थोड़ा सा एक केक कहीं से टेढ़ा लग रहा है लेकिन मुझे बहुत जल्दी थी इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। और ये खाने के लिए भी था इसलिए भी मैंने थोड़ा सा अवॉइड कर दिया। और देखो मैंने टॉप पे इस नाइफ से पैलेट नाइफ से ही मैंने ये डिज़ाइन वेव वाली बना दी। ये केक में बहुत अच्छी लगती है। और मैंने ये कुछ ट्विस्टेड नोज़ल टाइप की ली है, जो ट्विस्टेड स्टार नोज़ल होती है। इसका नंबर तो इसमें नहीं लिखा है। हाँ देखिए, अगर आप ऐसे फ्लावर बनाएँगे, बीच में गैप आ जाएगा तो फ्लावर अच्छा नहीं लगेगा। और जैसे मैं बता रही हूँ, एक के ऊपर एक करके थोड़ा सा बनाएँगे तो फ्लावर का लुक बहुत अच्छा आता है। देखिए स्टार्टिंग के दो फ्लावर उतने अच्छे नहीं लग रहे थे जितने कि ये बाद वाले लग रहे थे। और मैंने ऊपर मेरा सिंपल सा केक बन करके रेडी हो गया और मैंने इसमें कुछ कलरफुल स्प्रिंकल भी ऐड कर दिए थे ताकि बच्चे को अच्छा लगे, क्योंकि खाने के लिए है तो क्या हुआ, हमें अच्छे से अच्छा ही केक बना के देना होता है। और देखिएगा एकदम परफेक्ट मैंने वेट करके भी दिखाया है पाँच सौ ग्राम ही है और इसका मैंने थ्री हंड्रेड चार्ज किया था। I hope आप लोगों को आज का मेरा ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब।